हेलो दोस्तों, आज मार्केट में एक अच्छी खासी गिरावट हुई है, जैसे कि आप सभी ने देखा भी है कि निफ्टी, अगर हम यहाँ पर निफ्टी पे जाए तो वहाँ पर आपको दिखाई देगा कि निफ्टी किस तरीके से गिरती हुई नजर आई है। एज वेल एज अगर हम यहाँ पर BSE देखें या स्मॉल कैप देखें, मिड कैप देखें, जो एक एक करके हम देखेंगे भी, तो आपको पता चलेगा कि एक गैप अप ओपन होने के बाद चीजें में एक गिरावट लगातार होती हुई नजर आई। और यहाँ पर कोई अभी तक जब भी गिरावट हो रही थी तो क्या हो रहा था, एक बाउंस बैक आता हुआ नजर आ रहा था, बट अभी यहाँ पर एज सच बाउंस बैक देखा नहीं गया। तो क्या ये गिरावट होती रहेगी? क्या BULL MARKET खत्म हो गई है? क्या यहाँ पर सब कुछ बेच देना चाहिए या कुछ खरीदना चाहिए? उस सब चीज़ों से रिलेटेड हम बातें करेंगे, ठीक है। प्लस में एक अच्छी न्यूज़ भी भारतीय मार्केट के लिए आई है, ठीक है, और उसके आते ही साथ मार्केट में इतना बड़ा CRASH भी आ गया है, वो सब चीज़ से रिलेटेड बातें करेंगे। बट उससे पहले हमेशा की तरह आपसे रिक्वेस्ट करूंगा, I am smallcap investor जो कि आपका चैनल है, SUBSCRIBE कर लीजिए, बेल आइकन को हिट ऑल के नोटिफिकेशन को ऑन करिए। बाइंग सेलिंग की रिकमेंडेशन है नहीं, चीज़ों को सीखने पे कोशिश करें। और सीखने के लिए क्या करना है, सीखने के लिए वीडियोस देखनी है, एक एक करके यहाँ पर वीडियोस जाके देखिए, सारी वीडियोस देखिए, बहुत सारी नॉलेज मिलती हुई नजर आएगी, चीज़ें समझ में आती हुई नजर आएगी किस। और बाकी अगर बारीकियां सीखनी है, है ना, तो यहाँ पर हमारा कोर्स है double eight six zero five four zero five zero one, eight one six nine two six one zero three seven, दोनों नंबरों को सेव कर लीजिए। Basics to advance technical research, fundamental कब लेना है, क्यों लेना है, किस लिए लेना है, ये सब कुछ आपको यहाँ पर पता चलता हुआ नजर आएगा। क्यों, क्या, कैसे, किस लिए के जवाब मिलते हुए नजर आएंगे। और इसे करने के बाद घबराहट नहीं होगी। जैसे ये मार्केट में CRASH हुई तो अभी क्या हो गया, बेचो बेचो बेचो, है ना, तो आपको खुद समझ में आ जाएगा कि बेचना चाहिए, खरीदना चाहिए, क्या करना चाहिए। पच्चीस हजार रुपये का कोर्स है, थ्री मंथ्स की हैंड होल्डिंग है, ऑनलाइन नोट्स और strategy use in stock market सब कुछ दिया जाता है। एक बार कोर्स को करोगे, एक साल जैसे कहूंगा उस तरीके से मेहनत करोगे, पीछे मुड़ के देखने की जरूरत नहीं पड़ेगी। और बाकी किसी को साथ में काम करना है, अच्छे स्टॉक्स में पैसे लगाने हैं जहां पर पैसे आपके अच्छे खासे बन सकते हैं, वो अगर करना है और पोर्टफोलियो बड़ा है, तीन लाख, चार लाख, पचास लाख, पांच लाख, तो इन्हीं नंबरों पे कांटेक्ट करो, साथ में काम करो, चीजें समझ में आएगी। आगे बढ़ते हैं, हम यहाँ पर बात कर रहे हैं किस चीज से रिलेटेड, हम यहाँ पर बात कर रहे हैं CRASH से रिलेटेड। क्या STOCK MARKET CRASH हो गई है? क्योंकि एक बड़ी गिरावट यहाँ पर आती हुई दिखाई दी है, जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हैं। ओके, एज वेल एज दूसरे इंडेक्स भी दिखाऊंगा, वहां पर आपको पता चलेगी। सबसे पहले कुछ रीजन जान लेते हैं, क्या यहाँ पर रीजन होते हुए नजर आते हुए दिखाई दे सकते हैं। तो सबसे पहले हम यहाँ पर न्यूज पे चलते हैं, ठीक है। तो न्यूज यहाँ पर आप जाओगे तो आपको पता चलेगा, यहाँ पर एक न्यूज है कि मार्केट में जो गिरावट हुई है किस वजह से हुई है। तो आपको कुछ दिन ये छह चीजों से रिलेटेड मैं ब्रीफली एक्सप्लेन करूंगा, वीडियो थोड़ा लंबा हो सकता है तो कोई परेशानी मत लीजिएगा।
सुनोगे तो सीख में, सीखने को मिलेगा, समझने को मिलेगा। H D F C bank the heavy weight का यहाँ पर देखिए H D F C bank के अभी कुछ दिन पहले, ठीक है, लास्ट वीक यहाँ पर रिजल्ट आए थे। उसके बाद H D F C bank में क्या होता हुआ नजर आया, तो यहाँ पर हम चलते हैं तो आपको पता चलेगी कि एच डी एफ सी का ए डी आर गिरता हुआ नजर आया, एच डी एफ सी का उसके बाद शेयर गिरता हुआ नजर आया और एक अच्छा खासा गैप डाउन होता हुआ नजर आया, ठीक है। तो सबसे पहली बात, अच्छी बात यह है कि हम एच डी एफ सी जैसे कोई भी स्टॉक्स को बताते नहीं है और ये गैप डाउन गैप अप में क्या होता है, किस तरीके से होता है, ये हमारे कोर्स में है, ठीक है। हम इसमें से यहाँ पर सिखाते हैं कि गैप डाउन गैप अप होता क्या है और एग्जैक्टली किस तरीके से बिहेव करता है, वो हम यहाँ पर पढ़ाते हुए नजर आते हैं और एग्जैक्टली उसी तरीके से बिहेव भी कर रहा है। तो यहाँ पर आप देखिए गिरावट होती हुई नजर आई और वो गिरावट थमने का नाम नहीं ले रही है, ठीक है। और क्या हो रहा है, आ, कभी भी जब इस तरीके के शेयर गिरते थे पहले तो क्या होता था, इनको ही खरीदने की होड़ मची रहती थी, बट अभी क्या हो रहा है, जब गिर रहा है तो इन्हें कोई टच नहीं करना चाहता, nobody wants to buy these stocks. तो इस तरीके का एक बिहेवियर है, ठीक है। तो पहली बात ये हो गई। तो क्या खत्म हो गया H D F C bank, क्या ये चीज हो गई? नहीं, नहीं खत्म नहीं हुआ। मुझे लगता है कि एक बारह सौ रुपए के आसपास, बारह सौ पचास के आसपास शेयर आएगा, उस टाइम इसमें यहाँ पर बाइंग आती हुई नजर आ सकती है। अभी ये मुझे नहीं लग रहा थोड़ी टाइम के लिए रुकने वाली है गिरावट। दूसरी बात करते हैं, ठीक है, क्या ये रीजन है? हाँ, ऑब्वियसली बात है। अगर, अगर हम यहाँ पर एच डी एफ सी को देखें और एच डी एफ सी अगर यहाँ पर आप देखोगे कि लगभग लगभग तीन परसेंट गिर रहा है और यहाँ से आप देखोगे लगातार गिरता हुआ नजर आ रहा है, तो कहीं ना कहीं मार्केट पे प्रेशर आएगी, है ना। स्मॉल कैप मोस्टली निफ्टी गिरेगा, निफ्टी गिरेगा, साथ साथ घबराहट के मारे लोग स्मॉल कैप भी बेचेंगे, MIDCAP भी बेचेंगे, है ना, वो चीजें तो होगी, तो इस चीज को आपको ध्यान में रखना है।
Huge catalyst for helping me accomplish my goals.
दूसरी बात, दूसरी बात क्या होती हुई नजर आ रही है, ठीक है, वो भी हम यहाँ पर बात कर लेते हैं।
I got on Udemy, I checked out this course, I started doing.
तो दूसरी बात यहाँ पर देखिए रिलायंस, ठीक है, रिलायंस के स्टॉक्स में गिरावट हुई। अब हैवी वेट की बात करें, एच डी एफ सी का वेट ज्यादा है, इसके साथ साथ रिलायंस का वेट ज्यादा है, तो ऑब्वियसली बात है इसमें भी यहाँ पर इस वजह से निफ्टी में गिरावट है। दूसरी बात करें, सेबी ने आज अनऑफिशियली एक स्टेटमेंट आया है कि जैसे कि आप यहाँ पर जाओगे स्क्रीनर पे तो आपको पता चलेगा कि कुछ एफ आईज ने बहुत सारे शेयरों में अच्छी खासी होल्डिंग लेके रख रखी है, ठीक है ना, ओनरशिप लेके रख रखी है। तो सेबी ने वही कहा है कि आप लोग यहाँ पर ओनरशिप नहीं ले सकते। तो इस वजह से हो सकता है कि यहाँ पर इंडियन मार्केट में आने वाले छह महीने में डेढ़ लाख से दो लाख करोड़ रुपए यहाँ पर निकलते हुए नजर आए। बट अगर निकलेंगे तो कहाँ जाएंगे उसकी भी हम यहाँ पर बातें करेंगे, इसके बाद इसी से रिलेटेड बातें होगी। एफ आईज की बात करें, एफ आईज ने यहाँ पर आप देखोगे यहाँ पर जो डेटा है तो आपको यहाँ पर पता चलेगा कि लगातार इस पर्टिकुलर क्वार्टर में केवल उन्होंने बेचा है, ठीक है।
Is the country. From all of the statistics
डी आईज ने खरीदने की कोशिश करी है बट इनकी जो गिरावट है, जो ये बेचते हुए नजर आ रहे हैं वो कुछ ज्यादा ही होती हुई नजर आ रही है। इस चीज को भी आपको यहाँ पर ध्यान में देना है।
the greatest
ठीक है, इसके बाद अगर हम यहाँ पर देखें तो और क्या होता हुआ नजर आ रहा है, तो यहाँ पर और न्यूज आ रही है, प्रॉफिट बुकिंग, प्रॉफिट बुकिंग तो हो ही रही है मार्केट में।
Village and if the gold price.
जैसे जैसे मार्केट भागती है तो ऑब्वियस सी बात है जिनके शेयर, अ, पैसे बन रहे होते हैं वो यहाँ पर निकालते हैं। टेक्निकल टेंशन, ठीक है, यहाँ पर आप देखोगे तो, अ, टेक्निकल सेटअप भी थोड़ा सा नेगेटिव बनता हुआ नजर आया, तो इस वजह से मार्केट में ओवरऑल गिरावट की संकेत है। दूसरी बात, पॉजिटिव न्यूज़ क्या है, तो पॉजिटिव न्यूज़ पे हम आते हैं तो आपको पता चलेगा आज एक मॉर्निंग में न्यूज़ आई है कि India overtake Hong Kong as fourth largest stock market. Okay, तो यहाँ पर आपको पता है, यहाँ पर पता चल रहा है कि जो इंडिया जो मार्केट है, ठीक है ना, वो फोर्थ पोजीशन पे आ गई है। इससे पहले हांगकांग था, हांगकांग कहीं ना कहीं directly related to what, directly related to China, है ना, तो चाइना का मार्केट है, तो इसलिए अगर हम देखें तो हांगकांग कभी फोर्थ नंबर पे हुआ करता था, हम फिफ्थ पे हुआ करते थे। आज हमने यहाँ पर उसे ओवरटेक कर दिया और यहाँ पर लगभग, अ, इस लेवल पर हम आ गए और लगभग 8 लाख करोड़ जो इस गिरावट में आ, हुई है उसमें यहाँ पर निकलते हुए आज की डेट में निक-, नजर भी आए हैं, तो इसे भी हमें नजरअंदाज नहीं करना है। तो कहीं ना कहीं ये अच्छी न्यूज आई, ठीक है, और अच्छी न्यूज आने के साथ साथ मार्केट में गिरावट हुई। बट ये चीज क्या बता रही है, ये चीज बता रही है कि लॉन्ग टर्म में भारत का मार्केट कहाँ जाने वाला है, ठीक है। चाइना से रिलेटेड आपको न्यूज डेली आ रही है कि स्लो डाउन होता हुआ नजर आ रहा है, स्टिमुलस देता हुआ नजर आ रहा है चाइना, और इंडिया जो है ओवरटेक करता हुआ नजर आ रहा है। इंडिया की कंपनीज को आप देखोगे तो अच्छी खासी अर्निंग आती हुई दिखाई दे रही है। तो ये सब चीजों को आपको क्या करना है, ये सब चीजों को आपको मिलाना है और उसके बाद ही डिसाइड करना है कि, अ, आप क्या हो। अब बात करते हैं यहाँ पर फंडामेंटल और टेक्निकल से रिलेटेड। तो अभी तक तो देखिए, अ, डो जोन्स में भी गिरावट नहीं थी, अ, इसी तरीके से ना के बराबर ही गिरावट है। यहाँ देखोगे 0.16% की गिरावट है। और मैं हमेशा मैं आपको बता चुका हूँ, ठीक है, जब मैंने यहाँ पर कंपैरिजन किया था तो मैं यहाँ पर दोबारा एक कंपैरिजन कर देता हूँ, आपको समझ में आएगा कि निफ्टी 50 और जो डो जोन्स है ना वो साथ साथ चलते हैं। यहाँ पर आप देखोगे ना निफ्टी 50 और डो जोन्स हमेशा साथ साथ चलते हैं। और निफ्टी 50 में आप देखोगे ना तो निफ्टी 50 में जो ये ब्रेकआउट है ना वो पहले ही हो चुका है और इसका जो ब्रेकआउट है यहाँ पर आप देखिए अभी होता हुआ नजर आया। तो निफ्टी ऑलरेडी ऊपर है, इसे भी ऊपर की तरफ ही जाना है, ये पूरी रैली इसे यहाँ भी कैप्चर करनी है। और दूसरी बात देखोगे तो डो जोन्स और, आ, जो निफ्टी है वो हमेशा साथ साथ ही चलते हुए नजर आते हैं। तो हो सकता है कि ये इतने ये भागे और ये, आ, इतने यहाँ पर थोड़ा सा गिरावट दिखाए और उसके बाद एवरीथिंग यहाँ पर सब कुछ सही होता हुआ नजर आए, तो ये भी होता हुआ नजर आ सकता है। तो क्या अमेरिकन मार्केट भी गिरती हुई नजर आ रही है? मुझे लगता है कि थोड़ी बहुत अगर गिरावट हुई तो थोड़ा बहुत यहाँ पर नीचे आ सकता है, बट ऐसा सच ऐसा चाहे यहाँ पर कोई गिरावट नहीं आ रही कि ये दोबारा यहाँ पर आ जाए, बहुत कम चांसेस है, आता है और पॉजिटिव हो जाएगा, ठीक है ना। तो याद रखिए, मैं हमेशा बता रहा हूँ कि 2024 इन्वेस्टमेंट वाला टाइम है, यहाँ पर आपको बेच के नहीं चलना है, यहाँ पर आप अच्छे शेयरों को लेके पकड़ के बैठना है। और जब आप अच्छे शेयर को लेके बैठोगे तो आपके पोर्टफोलियो में गिरावट ऑब्वियसली बात है सबके पोर्टफोलियो में होगी होगी, बड़े-बड़े भी नहीं यहाँ पर अछूते नहीं रहेंगे, बट जब भागेंगे तो वो ही शेयर भागते हुए नजर आएंगे। तो अगर उससे रिलेटेड यहाँ पर कोई भी कॉन्टैक्ट है ना, आप यहाँ पर साथ में मिलकर काम करिए, आपको अपडेट रहोगे, आपको सब चीज यहाँ पर पता चलती हुई नजर आएगी। तो डो जोन्स से रिलेटेड ये हो गया। अब बात करते हैं यहाँ पर निफ्टी के इंडेक्सेस से रिलेटेड। तो जैसे कि मैंने बताया था निफ्टी का इंडेक्स क्या कह रहा है। निफ्टी का इंडेक्स यहाँ पर देखिए ब्रेकडाउन होता हुआ नजर आ रहा है। मुझे क्या नजर आता है, मुझे नजर आता है कि बीस हजार नौ सौ नब्बे के आसपास अगर रुक गया तो रुक गया, अदरवाइज ये एक बेहतरीन सपोर्ट लाइन है बीस हजार नौ सौ के आसपास की, यहाँ से बाउंस बैक आता हुआ दिखाई देगा। जो अभी तक मार्केट जो बहुत ज्यादा ओवरबॉट जोन में चल रहे थे वो यहाँ पर अब रिलैक्स मोड पे आ, आ जाएंगे और फिर मेरे को लगता है कि अच्छी खासी बाइंग यहाँ पर से आती हुई दिखाई दे सकती है। ठीक है, तब तक यहाँ पर एचडीएफसी की न्यूज़ भी खत्म हो जाएगी, ठीक है ना, दोबारा जो कुछ कंपनीज के अच्छे रिजल्ट भी आते हुए दिखाई दे जाएंगे, तो वो ओवरऑल बैलेंस होता हुआ नजर आएगा। एज वेल एज आप देख ही रहे हो कि सन फार्मा के भी रिजल्ट आए और सन फार्मा यहाँ पर जो फार्मा इंडेक्स है उसे कहाँ पर लेके जाता हुआ नजर आया है। ठीक है, यहाँ पर आप जाओगे सन फार्मा तो सन फार्मा में आप देखोगे लगभग चार परसेंट, तो ये भी निफ्टी का पार्ट है, कहीं ना कहीं ये ऊपर की तरफ इसे लेके जा रहा है। ठीक है, तो कहीं ना कहीं कुछ के बेकार रिजल्ट आएंगे, कुछ के अच्छे रिजल्ट आएंगे और वो ही एक दूसरे को क्या करते हुए नजर आएंगे, बैलेंस करते हुए नजर आएंगे। निफ्टी मिड कैप की बात करें, निफ्टी मिड कैप में तीन परसेंट की गिरावट हुई है, एक सपोर्ट है, ठीक है ना, जो लास्ट यहाँ पर था वो ही एक सपोर्ट है लगभग पैंतालीस हजार आठ सौ इकहत्तर के आसपास का, यहाँ से बाउंस बैक हो जाएगी। अगर नहीं होती तो मुझे लगता है कि फिर एक भारी सेल ऑफ आता हुआ दिखाई दे सकता है, जो कि इसे पैंतालीस सात सौ और उसके बाद यहाँ पर तैतालीस तीन सौ सत्ताईस तक भी यहाँ पर लेके जा सकती है। और अगर ज़्यादा गिरावट होती है तो यहाँ तक भी आ सकता है, ऐसी कोई बात नहीं है कि मार्केट यहाँ पर नहीं आ सकता, आ सकता है, बट जितनी गिरावट होगी अपॉर्चुनिटी ही बनेगी। बेकार स्टॉक्स यहाँ पर से हटते हुए नजर आएंगे। जैसे कि मैं हमेशा कहता हूँ कि जब BULL MARKET आती है तो गधे और घोड़े दोनों साथ में दौड़ते हैं, ठीक है, और गधे अच्छे खासे भाग जाते हैं, बट जो घोड़े होते हैं वो हमेशा पार लगाते हुए नजर आते हैं। स्मॉल कैप में भी गिरावट है, ये एक सपोर्ट है, यहाँ पर टिक गया ठीक है, अदरवाइज नीचे आता हुआ दिखाई दे सकता है इस लेवल तक, है ना, फोर्टीन थ्री सिक्स जीरो तक आता हुआ दिखाई दे सकता है। आ, तो इस चीज को भी आपको ध्यान रखना। बट ओवरऑल इंडेक्सेस जब ऊपर जाएंगे, पूरा अमेरिकन मार्केट ऊपर जाएगा, इंडिया मार्केट ऊपर जाएगा, तो ये सब कुछ रिकवर हो जाएगा। दूसरी बात, निफ्टी बैंक, निफ्टी बैंक में देखोगे एक अच्छी खासी गिरावट होती हुई दिखाई दी, है ना, ये तो ब्रेकडाउन होता हुआ दिखाई दे रहा है, मुझे लग रहा है अब इसमें बाउंस बैक कहाँ से आएगा, इसके में बाउंस बैक forty four thousand five sixty five के आसपास या फिर यहाँ पर एक बेहतरीन सपोर्ट आता हुआ दिखाई दे रहा है, ठीक है, इसी सपोर्ट से यहाँ पर यहाँ पर चीजें भागती हुई नजर आएगी, तो यहाँ तक तो ये आता हुआ दिखाई दे रहा है, इस दोनों लेवलों के आसपास आके चीजें यहाँ से बाउंस बैक हो जाएगी, तो इसमें डरने की बात नहीं है। दूसरी बात देखिए, बेकार और अच्छे स्टॉक्स की क्या पहचान है। बैंक का स्टॉक्स हमने भी यहाँ पर सबको दे रखा है। कौन सा बैंक का स्टॉक है वो नाम मैं यहाँ पर लूंगा नहीं, ठीक है। अच्छे खासे रिटर्न यहाँ से नीचे से ऊपर तक जा चुका है और अभी भी टॉप पे 52 वीक हाई पे बैठा हुआ है। उसके पीछे का रीजन क्या है, कंपनी एक फंडामेंटली बेहतरीन शेयर है। H D F C, I C I C I ये पैसा नहीं बनाएंगे, ठीक है। यहाँ पर आज देखिए यहाँ पर लगभग हजार पॉइंट ये गिरता हुआ नजर आया, two point two six percent P S U stock ही है वो, ठीक है। और मैं यहाँ पर पीएसयू बैंकिंग में यहाँ पर आ जाता हूँ तो आपको पता चलेगा लगभग चार परसेंट की गिरावट यहाँ पर होती हुई नजर आई है। बट वो स्टॉक्स केवल और केवल एक परसेंट गिरा है, ठीक है। और वो आ, गिरा था तुरंत बाउंस बैक हो गया। तो वो अच्छे स्टॉक्स की पहचान यही होती है कि आप अच्छे के साथ में रहोगे तो आपको अच्छे पैसे बनेंगे और बेकार के साथ में रहोगे तो वो यहाँ पर डूबते हुए नजर आएंगे, ठीक है। गधे हैं तो यहाँ पर कहीं ना कहीं घोड़ों को पछाड़ नहीं पाएंगे, इस चीज़ को याद रखिए। नॉर्मल भी है वो आप यहाँ पर समझ भी सकते हैं। तो बाइंग सेलिंग की रिकमेंडेशन नहीं है, होप आपको समझ में आ गया होगा। पॉजिटिव ट्रिगर क्या है, अब पॉजिटिव ट्रिगर है ये, ठीक है। बजट वगैरह को छोड़ दो, इलेक्शन को छोड़ दो, सबको एक साइड में रखो, ठीक है। फेड की जो मीटिंग है ना वो यहाँ पर काफ़ी क्रूशियल है, वो काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ठीक है, जो कि यहाँ पर होने भी वाली है, यहाँ पर मार्च में भी है, ठीक है, और अभी भी है। यहाँ पर आप देखोगे ना तो एफएमसीजी की यहाँ पर आ, मीटिंग से रिलेटेड आ जाएगा। तो क्या है, रेट कट, रेट कट होने वाले हैं। एक बार रेट कट हुए तो रेट कट की वजह से मार्केट में गिरावट हुई थी। अब रेट कट यहाँ पर आने वाले हैं, जैसे ही रेट कट आना अनाउंस हो जाएंगे, ऑलरेडी हम टॉप पर आए और भी टॉप बनाते हुए नजर आएंगे। तो 2024-25 जब BULL MARKET आती है ना तो ऐसे ही भागते हैं। जब गिरावट होनी थी तब गिरावट हो गई। अब यहाँ पर जब भागना चालू होगी चीजें तो फिर भागना चालू होगी। कुछ भी चीज़ यहाँ पर बेकार नहीं है, आ, कुछ चीज़ें बहुत सालों बाद यहाँ पर निकलती हुई नजर आई है तो उसे तो रेस्पेक्ट कहीं ना कहीं दे गई। यहाँ पर पीएसयू बैंक भी देखो 2010 के बाद यहाँ पर ब्रेकआउट आया है, तो चीजें इतनी जल्दी नहीं रुकने वाली। तो बाइंग सेलिंग की रिकमेंडेशन नहीं है। वीडियो अच्छी लगे लाइक COMMENT SHARE, चैनल को SBSCRIBE, बेल आइकन को हिट करें, इन नंबरों को नोट करें, वीडियोस को देखें, चैनल को SBSCRIBE करें, कोर्स करें, सीखें, साथ में काम करें। और सीखना बहुत ज़रूरी है, साथ में काम करना बहुत ज़रूरी है अगर पैसा बनाने हैं, ताकि चीज़ें समझ में आए कि एग्जैक्टली किस तरीके से यहाँ पर चलती हुई नजर आती है। Thank you so much, God bless.